इतनी छोटी सी गली, इतना छोटा सा घर और इतनी बड़ी यूट्यूबर कैसे?
मैं बहुत बड़ी नहीं हूँ, मैं वही उज़मा हूँ, सिर्फ इतना फ़र्क पड़ा है कि उज़मा से Strong Uzma बन गई हूँ। खाना बनाया दोपहर को, मियाँ को खाना देने भी जाना है दुकान पे। लोग मुझे इस गली में कहते हैं कि हीर रांझे की रोटी लेके जा रही है। ये मेरा बेडरूम है, 3 साल पहले ये टूट गया था, टूटा हुआ है, और इधर मैंने चादरें बिछाई हुई है ताकि ये पट्टियों को थोड़ी सपोर्ट मिलती रहे। जानवर भी मरे हुए थे मेरे सामने, सांप, बिच्छू, हर चीज़। मुझे अभी तक एलर्जी हुई हुई है।
ये जो नई दुल्हन का कमरा है तो ये बेड वगैरह जहेज़ में उनके आया?
नहीं नहीं, कुछ भी नहीं, हमने खुद ही लिया था।
अच्छा, ये
तो हमने तो उनकी बेटी बस ली, बेटियों से जहेज़ थोड़ी लेते हैं।
क्या बात है।
ये दुनिया मुझे रास नहीं है, या मुझे बहुत तकलीफ़ होती है, मुझे बहुत दर्द होता है। सब कुछ मैंने अपने अंदर ही समेट लिया। लाहौर ने मुझे इतना दर्द दिया जो मैं ज़िंदगी में कभी सोच भी नहीं सकती।
अस्सलाम वालेकुम, Today Digital के साथ मैं हूं आपकी मेज़बान Amina Usman. नाज़रीन, इस वक्त मैं मौजूद हूं मशहूर यूट्यूबर Strong Uzma के घर पर, जो कि एक सोशल एक्टिविस्ट भी हैं, यूट्यूबर भी हैं और 5 फुट की गली है उनके घर की और साथ एक मरले का घर है। लोग कहते हैं कि जब लोग यूट्यूबर बन जाते हैं तो उनकी ज़िंदगी लाखों में खेलती है, वो एंजॉय करते हैं, घर का लाइफस्टाइल बदल जाता है। लेकिन यहाँ पर तो लाखों कमाने के बावजूद मुझे बड़ी सादगी नज़र आ रही है। आइए ज़रा देखते हैं कि उज़मा अपनी ज़िंदगी को कैसे गुजारती हैं। मुझे तो नज़र आ रहा है इस वक्त उज़मा जो है वो अपने किचन में काम कर रही हैं, खाना बना रही हैं, चाय बना रही हैं। आइए इनसे बात करते हैं, देखते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं?
वालेकुम अस्सलाम, अल्लाह का करम है।
कैसी हैं आप?
<laughs>
अच्छा, मुझे ये बताएं कि मतलब इतनी छोटी सी गली, इतना छोटा सा घर और इतनी बड़ी यूट्यूबर कैसे?
देखें, इतने बड़े बड़े नाम, औलिया इकराम, वली, सहाबा इकराम, सब 5 फीट यानी कि नीचे चले गए हैं 2 गज़ की कब्र में।
बेशक।
तो मैं बहुत बड़ी नहीं हूँ, मैं वही उज़मा हूँ, सिर्फ इतना फ़र्क पड़ा है कि उज़मा से Strong Uzma बन गई हूँ। ठीक है, वक्त ने और ज़माने ने बना दिया। तो बाकी मैं वही हूँ जो पैदा हुई थी और उससे लेकर आज 39 साल 20 अक्टूबर को हो जाऊँगी। <laughs> मेरी बर्थडे भी इसी माह में है।
अच्छा, हाँ,
तो वही सोच है, लाखों कमाए हैं, करोड़ों देखे भी हैं, लोगों को दिए भी हैं, लेकिन मेरी सोच नहीं बदली। अंदर से एक चीज़ तंग करती है कि नहीं, यहाँ पे मैं ठीक हूँ।
ज़बरदस्त हो गया। अच्छा उज़मा, मेरे ज़हन में ये आ रहा था कि आप तो ज़ाहिर बात है यूट्यूब पे वीडियोस बनाने के लिए जाती हैं, इतना सोशल वेलफेयर के लिए काम करती हैं, सैलाब के लिए भी कर रही हैं, आपने तो अपने घर में कुक रखा होगा और सारे काम आप खुद कर रही हैं।
सर, मैं अपने घर के कपड़े वगैरह सारे खुद धोती हूँ, देखें आपको तारों पे नज़र आ रहे हैं।
अच्छा,
अपने दोनों बच्चों को खुद संभालती हूँ, उनको नाश्ता बना के देना। मेरी रूटीन रात सुबह 5 बजे से लेकर रात 1 बजे तक है।
वेरी नाइस।
खाना बनाया दोपहर को, मियाँ को खाना देने भी जाना है दुकान पे, क्योंकि मेरी ड्यूटी है।
अच्छा
जब से वो बीमार हुए हैं तो हम बाज़ार का खाना नहीं खाते, घर का खाना अभी देने जाऊंगी।
अच्छा, ये अभी आप देने जाएंगी?
और पिछले 9.5 साल हो गए उनके साथ शादी को, 9.5 सालों से मैं दुकान का तवाफ़ कर रही हूँ।
लोग मुझे इस गली में कहते हैं कि हीर रांझे की रोटी लेके जा रही है। मैं कोई भी बड़ी यूट्यूबर नहीं, मैं एक आम सा इंसान हूँ, जैसे आम लोग होते हैं। वो लोग मुझे कहते हैं कि ये यूट्यूबर बहुत बड़ी है, इसमें एटीट्यूड होगा, ये है वो, लाखों कमाती है, ये घर। ये आपके सामने वही घर है जो 8.5 साल पहले था। मैं 8.5 साल पहले यहाँ पे आई थी जब मेरी बेटी हुई थी, अब वो माशाल्लाह 8.5 साल की। तो आज भी ये घर वही है। और मुझे 1.75 साल हो गए हैं यूट्यूब पे काम करते हुए।
अच्छा।
दिसंबर में मुझे 2 साल हो जाने, और 2 साल में माशाल्लाह मैंने इतना पैसा कमाया कि मैं चाहती तो अपना घर ले सकती थी, गाड़ी, लाइफस्टाइल अपना चेंज कर सकती थी, लेकिन मैंने नहीं किया। मैं वही हूँ। मैं कहती हूँ लोगों की ज़िंदगियाँ बदलें, लोगों को मैं आसानियाँ देना चाहती हूँ।
वेरी नाइस, ज़बरदस्त हो गया। ये जो आपका घर है ये तकरीबन है कोई एक मरले का कि दो मरले का?
ये 2 मरले का है, एक मरला मेरे हस्बैंड के नाम पे और एक मरला मेरे नाम पे। जो मेरे नाम पे है वो मैंने ये लिख दिया वसीयत के मैं अगर मर जाऊँ या कुछ भी, ज़िंदगी मौत इंसान के साथ है, तो वो आप जो है ना फ़ौरन डोनेट कर दीजिएगा। उसके सिलाई स्कूल और भी बना दीजिएगा, जो कि ऑलरेडी मेरे 2 सिलाई स्कूल चल रहे हैं, जहाँ पे गरीब, बेवा, यतीम और जो भी मसाकीन बच्चियाँ औरतें आती हैं उनको हम सिलाई सिखाते हैं।
क्या बात है जी।
और माशाल्लाह से ये 8वां बैच जो है फ्री हो रहा है। 2 स्कूल हैं, एक पत्तोकी में है और एक लाहौर में आगे वो मुल्तान चुंगी पे।
अपने बच्चों के लिए क्यों नहीं कुछ छोड़ के जा रही?
<laughs> बच्चे मेरे जो है ना वो पढ़ेंगे, सबसे पहले तो वो अच्छे इंसान बने, ये मेरी दिल से दुआ है। दूसरा मैं चाहती हूँ कि बड़े अफसर बन जाएं, जब वो कहीं जा रहे हों तो लोग कहें वो देखें मुन्ने की जो है ना, मुन्ने उसकी मामा Strong Uzma का बेटा जा रहा है, यानी कि
Uzma का बेटा जा रहा है। नाज़रीन, अगर घर की बात करें तो बड़ा सादा सा घर है। अगर मेरा कैमरा आपको दिखा सके तो बहुत सादगी के साथ सारी चीज़ें हैं। ये एक फ्रिज पड़ा हुआ है और अच्छा
हाँ ये 9 साल पुराना है और इसमें कुछ भी नहीं दिखा दें आप कैमरा मैन से कहें, एक छोटी सी पतीली, उसमें सालन है, दही है और ये आटा गूंद के रखा हुआ है।
सारा घर बहुत साफ़ सुथरा है। हालांकि ओपन किचन है और ओपन किचन भी सहन में बना हुआ है, लेकिन बहुत ही साफ़ सुथरा इनका घर है।
मक्खियाँ वगैरह अंदर आए।
आइए आगे चलते हैं और हम इनके बाकी घर को देखते हैं कि इस 2 मरले के घर में इन्होंने घर जो है वो कैसा बनाया हुआ है। अच्छा जी, ये किसका बेडरूम?
ये मेरा बेडरूम है और ये मेरा ही बेड है। पिछले 8.5 सालों में यहीं पड़ा हुआ है, लेकिन 3 साल पहले ये टूट गया था और गुजारा कर रहे हैं।
अच्छा अच्छा, कैसे गुजारा हो रहा है? नीचे ईंटें तो नहीं रखी हुई?
नहीं नहीं, ईंटें नहीं, अभी फ़िलहाल ईंटें रखने की ज़रूरत पड़ सकती है। देखिए अगर आप दिखा सकें तो ये टूटा हुआ है और इधर मैंने चादरें बिछाई हुई है ताकि ये फटियों को थोड़ी सपोर्ट मिलती रहे, ठीक है।
अच्छा,
तो ये है इधर, ये देखें ये सारा इसको वो कीड़ा वगैरह लग के ना ख़त्म हो चुका है, लेकिन मैं गुजारा कर रही हूँ। मैं कह रही जब ये बिल्कुल टूट जाएगा तो फिर थोड़े पैसे जमा करके ले।
तो मुझे ये बताएं कि घर में कोई एसी वगैरह लगाया हुआ?
एसी ऊपर वाले कमरे में लगाया था पिछले साल, किस्तों पे लिया था, और बड़ी गर्मी पड़ती है क्योंकि सारा घर हमारा खुला है, सारा दिन धूप रहती है, सुबह 6 बहुत गर्मी।
अच्छा, और ऊपर का पोर्शन है तो बहुत गर्मी हो जाती जी।
तो फिर नई दुल्हन भी आ रही थी, नई दुल्हन अब आप पूछेंगे कौन, मेरे हस्बैंड की दूसरी बेगम, क्योंकि मेरा बेटा अभी छोटा, उसके भी शादी नहीं हो सकती।
अच्छा,
तो मेरे हस्बैंड की दूसरी बेगम भी आई, तो फिर हम सारे, हम तो मैं गुजारा करने वाली हूँ। मैंने कहा उनके लिए ना कोई मसला बने। तो फिर हमने पिछले साल किस्तों पे एसी लगाया था, तो इस साल हमारी गर्मियाँ थोड़ी सुकून से इसलिए गुजरी हैं कि रात 11 बजे से लेकर सुबह 4 बजे तक हम एसी के नीचे सो जाते हैं।
अच्छा,
<laughs> तो वो इसलिए सुकून से गुजरी है। बाकी इधर पंखा लगा हुआ आपके सामने, साथ वाले रूम में पंखा, एक हमने कूलर रखा हुआ था, वो अब ऊपर पहुँचाया। तो वो आई थी, तो फिर हमने सब मिल के वो गुजारा हो गया। और अब हमने मेरे ख्याल में एक महीना हो गया बंद भी कर दिया।
उनके साथ आपके कैसे ताल्लुकात हैं?
अल्हम्दुलिल्लाह अभी तक तो ठीक जा रहे हैं। तकरीबन शादी को 10 माह गुजर गए हैं। अब वो गई हुई हैं एक न्यू बेबी <laughs> लेने के लिए अपनी अम्मी के घर। तो दुआ है कि वो दोनों खुश भी रहें, क्योंकि जो मैंने दिल से चाहा था अपने हस्बैंड के लिए कि वो खुश रहें सारी ज़िंदगी, तो इंशाअल्लाह ताला वो खुश भी रहेंगे। आगे थोड़ा बहुत तो आपको पता हो ही जाता है, लेकिन अभी तक अल्हम्दुलिल्लाह ऐसा कुछ नहीं हुआ।
ये वैसे ना समझ आने वाली बात है कि हमने सुना कि ये शादी आपने खुद करवाई, मतलब इतनी अजीम, इतनी स्ट्रांग हो गई आप,
बस मैं ना, लोग कहते हैं कि आप वाकई इंसान नहीं, मैं इंसान तो हूँ लेकिन इस दुनिया का नहीं हूँ। मुझे लगता है मैं किसी और दुनिया <laughs> क्योंकि मुझे तकलीफ़ होती ज़रूर है, लेकिन मैं लोगों के सामने दबंग हो के मुस्कुरा के कभी कभी आ भी जाता है रोना, लेकिन उनकी जो बेगम है वो थोड़ी सी अपोजिट निकली हैं।
फाइबर की बनी हुई है।
जो मैंने सोचा था, जो मैं यानी कि मुझे था कि आएगी ऐसा होगा, ऐसा नहीं है। हर किसी की सोच उज़्मा के साथ तंग नहीं करती, बस वो उनको मेरी नहीं समझ आई और मुझे उनकी समझ नहीं आई, तो इसलिए मैं खामोश हूँ, मैं कुछ भी नहीं कहती।
आपको तंग करती हैं? सौकन का रिश्ता है, कम नहीं है।
<laughs> जो भी है, तो मैंने तो उनको छोटी बहन ही बनाया था, लेकिन अगले बंदे की सोच सौकन तक रह गई, तो वो उनकी मर्ज़ी है। अब ये है कि मैंने इतना का सोचा है कि मेरा बेटा जैसे बड़ा हो गया, 16 साल का माशाल्लाह होने वाला है, तो जब बच्चे बड़े होते हैं तो उनको थोड़ी आपको पता है प्राइवेसी भी होनी चाहिए। अब ये रूम है, इसके अंदर मैं और मेरी बेटी और हस्बैंड भी इधर, यानी कि वो ऊपर भी होते हैं ज़्यादातर, लेकिन कभी इधर नीचे भी आते हैं तो फिर अच्छी बात नहीं बच्चों के साथ ना। मैं कह रही हूँ कि छोटा मोटा हम घर कोई किराए पे ले लें तो उधर मैं शिफ्ट हो जाऊँ। वो उनकी बेगम अब एक और फैमिली आपको पता नहीं बनने जा रही, मुश्किल हो जाएगी, छोटा सा घर है, तो ये सोच रहे हैं बस, इसके अलावा और कुछ भी नहीं।
दो फैमिलीज मुश्किल हो जाएगी छोटे से घर में। नाज़रीन, इस वक्त हम मौजूद हैं Strong Uzma के ड्राइंग रूम में और जिस तरह से मैंने आपको बताया कि एक यूट्यूबर ऐसा जो कि लाखों कमा रहा हो, मेरे ख़्याल में उसके घर तो बड़ी फैसिलिटीज़ होनी चाहिए। पंखा जो है वो आपका इतना हल्का चल रहा है, क्या वजह, सही क्यों नहीं कराती हैं?
ये ख़राब हो गया, बस टाइम ही नहीं मिला सही कराने का। तो मैंने पूछा एक दो दफ़ा, कह रहे हैं नया लगाना पड़ेगा, ये इसका पता नहीं वो ख़त्म हो।
इतनी सादगी के साथ आप ज़िंदगी गुजार रही हैं तो मतलब क्या बनना चाहती हैं, पहले मुझे बताएं। मदर टेरेसा।
<laughs> मैं कुछ भी नहीं बनना चाहती, बस मैं चाहती हूँ कि जब मैं इस दुनिया से जाऊँ तो कोई मेरे लिए दुआ करे कि अल्लाह ताला उसकी बख्शिश कर दे।
आपने सैलाब के लिए बहुत काम किया है और सुनने में ये आया कि आप ऐसे ऐसी जगहों पर गई हैं और आपने उन जगहों पर जाकर काम किया जहाँ पे कोई भी नहीं पहुँच सका और मेरे ख्याल में लाखों रुपया भी लोगों ने आपको दिया इसके लिए।
जी, सैलाब जहाँ पे आया था, तौंसा से आगे बस्ती डगर वाली, जल्लो वाली, फतेह चरड़ और बुरहानी बस्ती, यहाँ तक मैं गई हूँ। फतेह चरड़ एक ऐसी बस्ती है जो दरियाए सिंध के आखिरी किनारे पे है। तो मैं वहाँ पे फिर गई तो वहाँ पे जाने के लिए रास्ता नहीं था। 20 मिनट का आधा घंटा तो हमने सफ़र किया था एक डाले के अंदर, ट्रक टाइप था। फिर आगे जो है तकरीबन 20 मिनट का सफ़र पैदल, फिर 20 मिनट का सफ़र मैंने पानी के अंदर खुद कूदी थी, इतना इतना पानी था।
अच्छा,
जानवर भी मरे हुए थे मेरे सामने, सांप, बिच्छू, हर चीज़। मुझे अभी तक एलर्जी हुई हुई है और अभी तक भी ठीक नहीं हुई। मेरा गला भी अंदर से सारा पक गया था। डॉक्टरों ने मुझे डांटा भी था कि आप क्यों गई थी। तो वहाँ से फिर आगे एक बोट के ज़रिए मुझे उस बस्ती के पास ले जाया गया। तो आप बिलीव करें कि वहाँ पे 250 घर थे। जब उन बच्चों ने मुझे देखा ना तो उनको ऐसा लगा कि जैसे कोई पता नहीं अजूबा आ गया हमारे पास, कोई किसी और दुनिया की कोई मखलूक आ गई है। यानी कि इतने वो अफसुर्दा थे कि वहाँ पे कुछ, वहाँ पर कोई अभी तक भी कोई नहीं गया।
और अभी कोई पहुंच ही नहीं रहा था वहाँ।
तो मैं वहाँ पे एक ट्रक पूरा राशन का और एक 50,000 रुपये उनको दे के आई थी।
अच्छा
तो इतनी उनके चेहरे पे खुशी थी।
नाज़रीन, अगर आप देख सकें और मेरा कैमरा आपको दिखा सके तो ये देखिए Strong Uzma के हाथों पे ये बाकायदा जो वो पानी के अंदर गई हैं, जहाँ पे सांप, बिच्छू और सारे जानवर मौजूद थे, और इन्होंने बहुत बहादुरी के साथ जैसे मर जाते हैं उस जगह पर इन्होंने जाके मुकाबला किया। लोगों ने पहचाना आपको किसी जगह पे?
लोगों ने पहचान लिया कि ये एक स्ट्रॉन्ग बाजी हैं जो लाहौर से आई हैं। आपको पता सराइकी इतना ज़्यादा, लेकिन जो लड़के थे यंग, उन्होंने मुझे पहचान लिया वहाँ पे। तो उनके चेहरे पे खुशी की लहर दौड़ गई। आप यकीन मानिए कि पहले मैं 60 लाख के 3 ट्रक लेके गई थी राशन के, खुश्क राशन उनको दे के आई। फिर मैं उसके ठीक 2 हफ्ते बाद दोबारा गई। हालांकि यहाँ से लाहौर से मैं गाड़ी वाड़ी पे नहीं जाती, लोकल सफ़र करती हूँ, 10 घंटे का खाली सफ़र है। आगे फिर पैदल और जो सफ़र है और जो गर्मी है वहाँ पे, तौबा 50 सेल्सियस वहाँ पे गर्मी पड़ती है, इतनी ज़्यादा गर्मी होती है, लाहौर से आप डबल लगा लें गर्मी। तो वहाँ पे मैं गई, जाके राशन बांटा, फिर दोबारा जाके उनको पैसे दे के आई। तो फिर वहाँ पे पीने का पानी नहीं है। जो डगर वाली बस्ती है ना, वहाँ पे लोग पानी खारा पीते हैं अभी भी। मैंने पानी पिया, मैंने 1.5 दिन वहाँ पे पानी नहीं पिया क्योंकि पानी था ही नहीं।
फिर आपने क्या किया उसके लिए? अच्छा,
तो फिर मुझे डिहाइड्रेशन हो गई, मैं बीमार हो गई, मैं वापस आ गई। फिर आके मैंने सोचा कि क्या होना है। फिर मैंने एक कंपेन चलाई कि मैंने आज तक कभी किसी से अपनी ज़ात के लिए 1 रुपया नहीं मांगा। तो मैंने कहा कि आप लोग मेरा साथ दें तो हम वहाँ पे एक वाटर प्लांट का जो है ना इंतज़ाम कर सकें। तो वो 40 लाख की मालियत का वाटर प्लांट लोगों ने मेरे साथ मिलकर तावन किया। शिकागो में एक साहब होते हैं, सबसे ज़्यादा उन्होंने हिस्सा लिया, तो वो हम लगा रहे हैं प्लांट। अल्हम्दुलिल्लाह 10 दिन की मेहनत के बाद कल वहाँ से पानी निकाल लिया गया, मीठा पानी निकला।
माशाअल्लाह, ज़बरदस्त।
तो बच्चों की वहाँ पे खुशी, मैं कहती हूँ रो रहे थे वो लोग भी, औरतें, कि आपने हमें बीमारी से बचा लिया। वहाँ पे कैंसर और हेपाटाइटिस के पेशेंट आम हैं, यानी कि वहाँ पे यही पानी ही नहीं मिलता तो क्या करेंगे। अब वहाँ पे हम 20 घर बना के दे रहे हैं जो मुस्तहिक थी, बेवा थी, जिनके घर गिर गए। और साथ एक पाइपलाइन टूट गई थी रेले की वजह से, जो फ्लड आया, तो गवर्नमेंट का काम था कि वो पाइपलाइन को दोबारा रिपेयर किया जाता, नहीं किया।
उन्होंने नहीं किया और आपने करके दिया।
2 माह हो गए हैं, वहीं से कुत्ते भी पानी पी रहे हैं और वहीं से इंसान, वहीं से भैंसें,
उज़्मा, मुझे ये बताएं कि आप इतना पैसा भी कमाती, कितना यूट्यूब से पैसा कमा लिया?
लाखों रुपए माशाल्लाह
फिर भी कभी महीने की कभी कभी कितनी आमदनी हुई है?
एप्पल आईफोन कितने का आता है?
अच्छा,
उतनी, कभी उससे ज़्यादा भी।
नहीं तो क्या करती हैं, बांट देती हैं लोगों को?
मैं बांट देती हूँ। मैं सिर्फ ना आने जाने का अपना किराया रखती हूँ और मेरे बच्चे वही नॉर्मल स्कूल में पढ़ रहे हैं जहाँ पहले पढ़ते थे, तो उनकी थोड़ी बहुत फीस। मेरे हस्बैंड अल्हम्दुलिल्लाह सुबह 10 बजे जाते हैं, रात को 12 बजे आते हैं। वो मेडिकल स्टोर पे काम करते हैं, जो हम दोनों ने मिलके 500 रुपये से बनाया था, तो वो आज भी वहीं मेहनत करते हैं। यानी कि मेरा यूट्यूब चैनल चलने के बाद वो मेरे पीछे पीछे नहीं, जैसे औरतों की दुम पकड़ के लग जाते हैं, औरतों के साथ लग जाते हैं, नहीं जी आप मेरी बेगम कमा रही है तो बेगम की कमाई पर आ गए, वो वहीं मेहनत कर रहे हैं।
कि मतलब दे दो। अच्छा, आपके बारे में सुना है कि आप जिधर भी जाती हैं गाड़ी भी नहीं आपने रखी हुई है। एक तो पहले गली इतनी छोटी सी है तो उसमें गाड़ी क्या रखनी है। लेकिन मुझे ये बताएं कि मतलब यूट्यूबर बनने के बाद मेरे ख्याल में यूट्यूबर सबसे पहले पहली कमाई से एक गाड़ी खरीदते हैं, आप चिंगची पे जाती हैं हर जगह?
हाँ, चिंग चिंग रिक्शा जिंदाबाद। लेकिन जब एक दफ़ा एक्सीडेंट हुआ है ना तो मैं बड़ा लुढ़क गई थी।
अच्छा
उसमें मेरे बच्चे गर्मी में, आमना मैं आपको बताऊं, मेरे बच्चे गर्मी में मेरे साथ रोज़ा रख के कैमरामैन थे।
अच्छा,
मैंने पत्तों की, उकाड़ा, सियालकोट, गुजरांवाला चिंग चिंग पे स्टोरी की है।
ओए होए, क्या बात।
इतनी गर्मी होती जी।
और फिर भी मतलब आप क्या वजह क्या है कि मतलब बिला वजह पैसे नहीं खर्च करना चाहती?
मैं नहीं चाहती कि मैं फजूल खर्ची करूं। देखें, मेरे पास लोग जब आते हैं ना तो आप कहते हैं ना, उज़्मा आपके तवस्सुत से हमारा काम चल गया, जो आपने कर्जा हसना दिया था। हर चीज़ कमर्शियल नहीं होती। बाज़ ऐसे लोगों की मंथलियाँ लगी हुई हैं, कैंसर के पेशेंट हैं, लोगों के मकान के किराए मैं महीने के देती हूँ, कर्जा हसना देती हूँ कि जब आपका काम चल जाए आपने थोड़े थोड़े वापस कर देने विदाउट इंटरेस्ट। तो आप ये देखें कि मेरे पास आज एक बंदा आया, पिछले महीने वो दोनों मियाँ बीवी रोते हुए आए थे कि हमें कर्जा दे दें हसना आप। मैंने कहा मैं कैसे यकीन कर लूँ, मैंने मेरे दिल ने कहा कि इनको दे दें। मैंने उनको 25,000 रुपये दिए, हालांकि 25,000 की क्या औकात। आज वो मुझे 2500 रुपये उसकी जो इंस्टॉलमेंट थी वापस करने आया और उसकी आंखों में आंसू थे। उसने कहा बाजी आपकी वजह से मेरे बच्चों का रिज़्क चल गया, मैं अगले महीने 2 मशीनें इंशाल्लाह और ले लूँगा और उसके ऊपर और ज़्यादा काम करूँगा।
नाज़रीन, इस वक्त मौजूद हैं हम Strong Uzma की जो सौतन है उनके कमरे में। मुझे ये बताएं कि ये जो नई दुल्हन का कमरा है तो ये बेड वगैरह जहेज़ में उनके आया है?
नहीं नहीं, कुछ भी नहीं, हमने खुद ही लिया था।
अच्छा, ये
तो हमने तो उनकी बेटी बस ली, बेटियों से जहेज़ थोड़ी लेते हैं।
क्या बात है। Strong Uzma क्या है पहले मुझे ये बताएं।
Strong Uzma जो है वो ये है कि मैं गांव से ताल्लुक़ रखती हूँ और लोअर प्राइमरी क्लास जो है वो मेरा ख़ानदान है। और मुझे सबसे पहले जब लाहौर आए थे तो बिरयानी का नहीं पता था, आमलेट का नहीं पता था।
अच्छा, अब पता चल गया।
तो मैंने होटल में जाकर सुबह सुबह कहा कि कुछ खाने को आया, तो उन्होंने कहा आमलेट और बिरयानी, तो ये दो नाम नए थे। तो मैंने कहा आमलेट दे दे, तो वो अंडा था, उसके अंदर प्याज और ये <laughs> मिर्च थी, और बिरयानी जो थी वो चावल थे और उसके अंदर बोटियाँ थी, तो किसका मतलब कि गोश्त वाले चावल जो उसको बिरयानी बोलते हैं।
हाँ,
बस ये है Strong Uzma. और लाहौर की दुनिया इतनी बड़ी है कि यहाँ आके मैं गुम हो गई और मैं अपने वक्त को आज भी याद करती हूँ, मैं वापस जाना चाहती हूँ अपने गांव, अपने घर में, क्योंकि ये दुनिया मुझे रास नहीं है। या मुझे बहुत तकलीफ़ होती है, मुझे बहुत दर्द होता है। सब कुछ मैंने अपने अंदर ही समेट लिया। लाहौर ने मुझे इतना दर्द दिया जो मैं ज़िंदगी में कभी सोच भी नहीं सकती।
गोजरा में आपको दर्द मिला और यहाँ पे भी मिला, ज़्यादा दर्द आपको कहाँ मिला?
मुझे दर्द ही लाहौर से मिला, क्योंकि गांव से तो मैं ऐसे टीन एज का बच्चा जैसे आता है, लाहौर की लाइटें और दुनिया रंगीन देख के, लेकिन मुझे नहीं पता था कि मुझे टीन एज से लेकर आज तक इतना दर्द मिल जाएगा कि अब मुझे कोई भी दर्द मिलता है ना तो मुझे महसूस ही नहीं होता। यानी कि अंदर मेरा इतना ज़ख्मी हो चुका है कि मुझे यहाँ पे मैं यही बोलूँगी कि अब तो अपनी तबीयत भी जुदा सी लगती है, सांस लेती हूँ तो ज़ख्मों को हवा सी लगती है, कभी तू मुझसे राज़ी कभी खफा सी लगती है, ऐ ज़िंदगी तू ही बता तू मेरी क्या लगती है।
नाज़रीन, बहुत ही इन्होंने दुखी सा शेर पढ़ दिया और एक ही चीज़ मुझे नज़र आई है इस घर में आने के बाद कि सादगी और मजबूती और इसार का नाम जो है वो है Strong Uzma. घर में आपको नज़र आएंगे परिंदे भी, खूबसूरत परिंदे। ये इस चीज़ की ज़मानत है कि ये सिर्फ इंसानों से नहीं, ये जानवरों से भी प्यार करती हैं। और एक ही बात कही जा सकती है कि अल्लाह ताला इनको कामयाब करे इनके मकासद में। अगले प्रोग्राम तक के लिए अपनी होस्ट Amina Usman को दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।